ज़्यादातर freelancers ये सात मिस्टेक करते हैं वाइल टॉकिंग टू क्लाइंट्स। ऐसी कौन सी सात मिस्टेक्स हैं जो एक नए freelancers करते हैं क्लाइंट के साथ बात करते हुए, जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक देखिए। Let's go. Number one, try to close on email या फिर चैट। जी हाँ दोस्तों, आपको क्लाइंट को ईमेल या चैट पे क्लोज नहीं करना है, क्योंकि आप कितना भी कोशिश कर लो क्लाइंट आप पे ट्रस्ट नहीं करेगा अगर आप उसे ईमेल या चैट के ऊपर बजट वगैरह प्रेजेंट करते हो या अपना काम प्रेजेंट करते हो या आप उन्हें क्लोज करने की कोशिश करते हो। ईमेल चैट पे ट्रस्ट बिल्ड नहीं होता, क्योंकि कोई भी ऐसे इंटरनेट पे सामने वाले को पैसे नहीं देता। क्या पता आप उसके पैसे लेके भाग जाओ, तो, तो इसीलिए आपको ईमेल और चैट पे क्लोज नहीं करना है। आपको उसकी जगह क्या करना है, आपको उनको मीटिंग कॉल या जूम कॉल या गूगल मीट पे इनवाइट करना है। जब आप सामने सामने फेस टू फेस बैठेंगे वीडियो कॉल पे तो ऑटोमेटिकली ट्रस्ट बिल्ड होता है। क्लाइंट को पता होता है कि आप कैसे दिखते हो, क्या हो, आपकी बात करने का तरीका कैसा है और आप एज ए ह्यूमन कैसे बिहेव करते हो, कैसे दिखते हो, प्रोफेशनल क्या कितने हो, ये सब आपको क्लाइंट को पता चलता है। वहाँ से ट्रस्ट बिल्ड होता है, तब जाके क्लाइंट आपके क्लोज होते हैं। ईमेल चैट पे क्लोज करोगे तो आपको नुकसान हो जाएगा। Number two, give an exact quote. मतलब ज़्यादातर फ्रीलांसर यही करते हैं कि एग्जैक्टली बोल देते हैं कि मैं आपका काम हज़ार डॉलर में कर दूंगा, बट एग्जैक्ट कोट करना बिना क्लाइंट की रिक्वायरमेंट जाने बहुत गलत है। क्या पता क्लाइंट आपसे पाँच हज़ार का काम करवाए और आप सिर्फ हज़ार डॉलर चार्ज कर रहे हो, या क्या पता उसको सिर्फ पाँच सौ डॉलर के काम की नीड है और आप हज़ार चार्ज कर रहे हो, तो आपने ओवर प्राइस कर दिया, क्लाइंट चला जाएगा। तो आप कम भी चार्ज कर सकते हो, ज़्यादा भी चार्ज कर सकते हो अगर आप एग्जैक्ट कोट देते हो, या ज़्यादा भी चार्ज हो सकते हैं। तो इसीलिए आपको एग्जैक्ट कोट नहीं देना है, आपको प्राइस ब्रैकेटिंग का यूज़ करना है। आपको ब्रैकेट में प्राइस बताना है कि आपका, आपकी रिक्वायरमेंट मुझे ज़्यादा नहीं पता, बट मैं हज़ार डॉलर से लेकर पाँच हज़ार डॉलर के बीच चार्ज करता हूँ, तो ये मेरी प्राइसिंग है। बाकी आप अगर मुझे एग्जैक्टली अपनी रिक्वायरमेंट बताएंगे तो मैं आपको एग्जैक्ट कोट बता सकता हूँ। इस बात का आपको बहुत ध्यान रखना है। Number three, tell features and benefits of working with you. वो आपके बारे में ऑलरेडी जानते हैं, आपके काम को जानते हैं, आप क्या करते हो ये भी जानते हैं, और उनको website या आपकी सर्विसेज की क्यों नीड है वो भी जानते हैं। तो ये सब बताने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। आपको ये सब बताने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं कि आपके, आपके काम की क्या भी फीचर बेनिफिट या क्या वैल्यू है, वो ऑलरेडी जानते हैं, इसीलिए आपके साथ वो मीटिंग में है। Number four, your service is cheap. तो आपको कभी क्लाइंट से ये नहीं बोलना है कि आपकी जो सर्विस है बहुत चीप है, मार्केट में सबसे कम है। Cheap is not always good. आपको ध्यान रखना है, सस्ता चीज़ हमेशा बेकार होता है, चाहे वो सस्ते चाइनीज़ प्रोडक्ट हो या चाहे कुछ भी हो। चीप इज़ चीप जो होता है वो हमेशा एक साइन देता है कि ये काम अच्छा नहीं होगा, तो इसीलिए आपको कभी भी ये नहीं बोलना है चीप। अगर आप वाकई में कम चार्ज करते हैं, बाकियों से कम चार्ज कर सकते हैं, तो इसका बोलने का सही तरीका है affordable. My services are very affordable, my prices are very affordable. Affordable मतलब वो अफोर्ड कर सकते हैं, ना कि चीप। चीप नहीं बोलना है, अफोर्डेबल बोलना है। Number five, Sending proposal without agreeing on a price और बजट। जी हाँ दोस्तों, कई टाइम ऐसा होता है कि क्लाइंट से बात कर ली, बात कर ली, ना आपने क्लाइंट से बजट पूछा, ना क्लाइंट ने आपको अपना बजट बताया और क्लाइंट ने बोला सेंड मी अ प्रपोजल। तो आप क्या करते हो, बैठते हो, प्रपोजल बनाते हो, बनाते हो, सब कुछ बनाते हो, लास्ट में बजट लिख देते हो दो हज़ार डॉलर। आप, आपको क्या पता क्लाइंट की एक्सपेक्टेशन क्या है, क्लाइंट में भी हज़ार एक्सपेक्ट कर रहा हो या चार हज़ार एक्सपेक्ट कर रहा हो, आप उसे हज़ार दो हज़ार लिख के आप जब बजट में भेजते हो तो उसका एकदम से रिएक्शन आता है क्लाइंट को कि अबे इतना ज़्यादा या इतना कम, कुछ भी रिएक्शन हो सकता है। तो हमेशा जो मीटिंग होती है उसी में क्लाइंट के साथ अप्रॉक्सीमेट बजट डिस्कस कर लेना चाहिए। प्रपोजल पे बजट लिख के क्लाइंट को शॉक नहीं करना चाहिए। हमेशा जब डिस्कस हो जाए प्राइसिंग, उसी के बाद अपनी मीटिंग क्लोज करो और उसी के बाद प्रपोजल भेजो और उसमें एग्जैक्ट कोट रखो कि हाँ इन इस इस चीज़ को मैं करूँगा और इस इस चीज़ के मेरे ये चार्जेस हैं और अगर आपको ये चीज़ें और करवानी है तो प्लस इसमें इतना और ऐड हो जाएगा। पर पेज आपको हंड्रेड डॉलर एक्स्ट्रा लगेंगे, पाँच पेजेस फ्री हैं इस प्राइस के अंदर हैं पर पेज। उसके बाद अगर आपको एक्स्ट्रा पेजेस चाहिए या आप ये चीज़ करवाते हो ये चीज़ करवाते हो तो आपको एक्स्ट्रा चार्जेस होंगे, कुछ भी ऐसा होगा आप वहाँ पे एग्जैक्ट कोट तभी डालते हो प्रपोजल के ऊपर जब आप ऑलरेडी एक प्राइस पॉइंट पे एग्री हो जाते हो। और विदाउट प्राइस डिस्कस करें तो आपको प्रपोजल भी नहीं भेजना चाहिए क्योंकि आपका टाइम वेस्ट हो जाता है। You are not in the business of sending proposal, you are in the business of whatever you do. तो हमेशा क्लाइंट अगर एग्री हो आपके ऊपर, आपके टर्म्स के ऊपर, आपके बजट के ऊपर, तभी आपको प्रपोजल भेजना है, वरना प्रपोजल भेज के टाइम बर्बाद मत करो। Number six, too much follow up, या फिर आप डेस्परेट हो तो आपको ये नहीं करना है कि क्लाइंट ने बोला चलो मैं, आपने क्लाइंट से मीटिंग कर ली, आप क्लाइंट ने बोला चलो I will get back to you और मुझे एक हफ्ते का टाइम दो, तो आप उसको जस्ट चार दिन बाद मैसेज कर रहे हो, ईमेल कर रहे हो, फिर उसके बाद उसका रिप्लाई नहीं आया, फिर दो दिन बाद फिर से कर रहे हो। आपको बार बार मैसेज नहीं करना है, फॉलो अप करना ज़रूरी है। आप, आपने क्लाइंट ने बोला आपको, आपको एक दिन बाद मैं आपको बताता हूँ, तो आप एक दिन बाद मैसेज करोगे, क्लाइंट रिप्लाई नहीं देता, चार दिन और वेट करो, फिर पूछो, पाँच दिन और वेट करो, फिर पूछो, उसके बाद में पूछना छोड़ दो। क्लाइंट खुद आपके पास आएगा। ज़्यादा मैसेजेस करोगे, ज़्यादा परेशान करोगे क्लाइंट को कि कब शुरू करना है, क्या करना है, ये वो, मेरा रेट, मैं रेट कम कर दूंगा, ऐसा कर दूंगा, वैसा कर दूंगा, तो क्लाइंट को दिखता है कि आप डेस्परेट हो उनके साथ काम करने के लिए। मे बी क्यों? क्योंकि आपके पास काम नहीं है, आप इनफ काम नहीं है, आप प्रोफेशनल नहीं हो, आपके पास ज़्यादा क्लाइंट नहीं आते, तो आप इसीलिए बहुत ज़्यादा डेस्परेट हो काम करने के लिए। तो ऐसा कई केसेस में हो सकता है कि क्लाइंट बिजी हो या उसे कुछ काम निपटाने हो आपके साथ काम करने से पहले, इसीलिए वो आपको रिप्लाई नहीं दे रहा है, रिस्पॉन्ड नहीं दे रहा है, तो क्लाइंट को अपना टाइम लेने दो, परेशान बिल्कुल मत करो। Number seven, talk too much and not listening to them. हमेशा क्लाइंट चाहते हैं कि उनकी बात कोई सुने, उनकी प्रॉब्लम्स को कोई सुने और समझे, उन्हें अंडरस्टैंड करे। और मोस्ट ऑफ the freelancer यही गलती करते हैं कि वो सुनने से ज़्यादा बोलना शुरू करते हैं। इसीलिए भगवान ने इंसान को दो कान दिए और एक मुंह दिया है, क्योंकि उसे कम बोलना चाहिए, ज़्यादा सुनना चाहिए। और आपको भी इस बात का ध्यान रखना है कि आपको दो कान क्यों दिए, ज़्यादा सुनने के लिए। तो आपको क्लाइंट से उनकी प्रॉब्लम, चैलेंजेस वगैरह को अच्छे से सुनना है, अच्छे से समझना है, क्लाइंट को फील कराना है कि हाँ आप उन्हें समझते हैं। आप कैसे कर सकते हैं? मिररिंग करके। मिररिंग क्या होता है? आप क्लाइंट ने बोला आ, मेरी website पे आ, ये ये डिज़ाइन बेकार है, मेरी website का डिज़ाइन बेकार है। आप ऐसे बोले अच्छा हाँ आपके website का डिज़ाइन बेकार है। और क्लाइंट बोलेगा यहाँ पे जो है यहाँ पे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। अच्छा यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं। तो आपको साथ साथ मीटिंग में नोट्स भी लिखने और जो क्लाइंट बोलता है उसके लास्ट के तीन चार वर्ड्स को रिपीट करना है। उससे क्या होता है, इसे कहते हैं मिररिंग टेक्निक। और उससे क्या होता है, क्लाइंट को लगता है कि हाँ आप उसकी बातों को ध्यान से सुन रहे हैं। और जब क्लाइंट को ऐसा लगता है कि सामने वाला बंदा उन्हें अंडरस्टैंड कर रहा है, उनको सुन रहा है, उनकी बातों को समझ रहा है, तो उस पर ट्रस्ट ईजीली करते हैं। तो हमेशा क्लाइंट की बातों को सुनना है, अपनी बातें बोलने से ज़्यादा क्लाइंट को बोलने का चांस देना है, क्योंकि हर किसी को बोलना पसंद है पर किसी को सुनना पसंद नहीं है। बट आपको काम चाहिए तो आपको सुनना आना चाहिए। बोनस टिप, आपको कैसे करना है क्लाइंट के साथ मीटिंग डॉक्टर की तरह। आपको प्यार से, धीरे से, आराम से बात करना है, काम होके बात करना है, बिना किसी प्रेशर, बिना किसी stress के, अच्छे से शांति से बात करना है ताकि आप प्रोफेशनल दिखाई दो, जैसे एक डॉक्टर बात करता है बड़े ही प्यार से। Then last में आपको क्लाइंट को साइन करना है, जब आप उसको सब कुछ उसकी बातों को समझ जाओ, उसके बिजनेस को सम, समझ जाओ और आप गैस कर लो कि क्लाइंट का बजट क्या है। ये सब किस में सीखा जाता है, ये सब sales में सीखा जाता है। इस चैनल पे मेरी वीडियोज़ है sales के ऊपर, आप चेकआउट कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी, और वीडियो अगर पसंद आई है तो आपको पता ही है क्या करना है, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब। मिलता हूँ आपको ऐसी वीडियो के साथ। Until next time, see you.